अस्सलाम वालेकुम वेलकम है आप सभी का इस नई वीडियो में। तो जिस तरह आप सभी को पता है कि कल क्लास टेंथ का उर्दू का पेपर है, इस बीच अगर आपको पता है कि पेपर का जो आपका मैक्सिमम मार्क्स होते हैं वो आपको या तो पैसेजेस पे या पैसेजेस से आते हैं, क्योंकि पैसेज आपको तीन आ जाएंगे, उनके यहाँ पे आपको पंद्रह मार्क्स आ जाएंगे। उसके बाद आपका ग्रामर होता है, उसमें सबसे इंपॉर्टेंट मार्क्स आपके आते हैं, और उसके साथ साथ आपका जो है जिसमें आपको खत वगैरह या मजमून वगैरह लिखना होता है उसमें यहाँ पर आपको आते हैं। तो इस वीडियो में मैं आपको यही तीनों पोर्शन्स की प्रिपरेशन करवाने वाला हूँ। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है। अगर आपने कुछ भी नहीं पढ़ा तो ये तीन पोर्शन अगर आप करके जाओगे ना तो आपको ईजिली अच्छे खासे मार्क्स आ जाएंगे और इन्हीं तीन पोर्शन से आपका मैक्सिमम पेपर आ जाता है। तो तीनों पोर्शंस मैं आपको डिटेल में समझाऊंगा इस वीडियो में। वीडियो को पूरा एंड तक देख लेना, बिल्कुल भी स्किप मत कर लेना। चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना और टेलीग्राम ग्रुप हमारा ज्वाइन कर देना, लिंक उसकी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं और देख लेते हैं आपकी लास्ट आवर प्रिपरेशन वीडियो। तो देखिए, पहला जो पोर्शन आपका आ जाएगा वो आपको पैसेज का आ जाएगा। जो ही आप अपना पेपर पकड़ोगे, इसमें पहले यहाँ पे आपको तीन चार लाइन्स वाली एक पैसेज आ जाएगी। इस पैसेज के नीचे आपको जो वो पांच डैशेस दिए होंगे, इन पांच डैशेस को आपको फिलअप करना पड़ेगा। पांच डैशेस के यहाँ पे आपको पांच मार्क्स आ जाएंगे, ठीक। तो किस तरह से फिलअप करना है, देखिए पहला यहाँ पे क्वेश्चन आया है, हुस्न जमाल से भरी सरजमीन का नाम डैश है, ठीक। अब क्या नाम है उसका, आप ऊपर जो है पैसेज पढ़ोगे, अल्लाह ने हमें हुस्न जमाल से भरी सरजमीन वादी कश्मीर से नवाजा है, यानी कि इस वाली डैश का आंसर जो आ जाएगा वो आ जाएगा वादी कश्मीर। उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पे आपका है, पीर पंजाल की पहाड़ी सिलसिला से देश ने वादी में कदम रखा। इसके बाद यहाँ पे अगर आप थोड़ा सा इसके आगे चलोगे, पीर पंजाल पीर पंजाल के पहाड़ी सिलसिला से जब हज़रत अमीर कबीर मीर सैयद अली हमदानी रहमतुल्लाह ने शोपियाँ के मुकाम पर वादी में कदम रखा, तो यहाँ पे क्या इस, इस वाली डैश में क्या आ जाएगा, किसने कदम रखा, हज़रत अमीर कबीर मीर सैयद अली हमदानी। तो इस तरह से यहाँ पे आपका ये डैश फिलअप हो जाएगी। और उसके साथ साथ नीचे की जो डैश है इनके यहाँ पे आपको ऊपर वाली ही पैसेज में आपको मिल जाएंगे। जो डैश आ जाएंगे आपको, मतलब पैसेज से क्वेश्चन आ जाएंगे, इनको आपको बिल्कुल अच्छी तरह से देख लेना। ये आपको ऊपर ही पैसेज में उनकी हिंट भी दी होगी, उनके आंसर्स भी ऊपर ही दिए होंगे, इसमें आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है। ये पांच मार्क्स आपको बिल्कुल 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 ईजी होते हैं। उसके बाद नेक्स्ट जो ही आप आ जाओगे, यहाँ पे आपको एक शार दिया होगा। इसके बाद यहाँ पे आपको फिर से पांच क्वेश्चंस दिए होंगे। इन पांचों के पांचों क्वेश्चंस के आंसर आपको यहीं ऊपर वाली जो शार होगा इसी में यहाँ पे आपको दिया गया। जैसे मैं आपको एक एग्जांपल समझाता हूँ। यहाँ क्वेश्चन एक आया है, दुल्हन की तरह किसको सजाया गया है, रात को, दिन को, शहर को, शाम को। ऊपर जब आप पैसेज पढ़ोगे, रंगीन क्या शहर को, हाँ की दुल्हन की सूरत, पहना लाल जोड़ा, शबनम की आरसी दी, ठीक। ये जो है ये किसको, ये किसके बारे में बता रहा है, ये रात के बारे में बता रहा है। तो यहाँ पे आपका आंसर आ जाएगा रात। तो इसी तरह से पांचों के पांचों क्वेश्चंस का यहाँ पे आपको ऊपर ही आंसर मिलेगा। फिर नेक्स्ट आपको फिर से एक पैसेज आ जाएगी, इसको यहाँ पे आपको थोड़ा सा आंसर लिखना पड़ेगा। ऊपर तो आपको डैश फिलअप करनी थी, लेकिन इनमें यहाँ पे आपको आंसर लिखना पड़ेगा। इन सारे क्वेश्चंस का आपका आंसर ऊपर इसी पैसेज में मिलेगा, इसको ही जब आप पढ़ोगे यहीं पे आपको सारे आंसर इनके मिल जाएंगे। जैसे अगर मैं आपको एग्जाम्पल के तौर पर समझाऊं, यहाँ पे पहला क्वेश्चन आया है, किसके बारे में लोगों को पहले ही पता चलता है, ये आपका यहाँ पे क्वेश्चन आ जाएगा। आप ऊपर पैसेज हुई आप पढ़ोगे, मौसम के मिजाज के बारे में आजकल बहुत पहले ही पता चलता है, यानी कि किसके बारे में चलता है आप पता लोगों को, मौसम के मिजाज के बारे में, क्योंकि वो कब बारिश पड़ने वाली है, क्या कुछ पड़ने वाला, वो आपको पूरा इंटरनेट से मिल ही जाएगा, फोरकास्ट करके आप देख सकते हैं उसमें। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे आपका है, एक महीना पहले लोग किसके लिए तैयार होते हैं? अगर आप इसके आगे चलोगे, एक हफ्ता नहीं बल्कि एक महीना पहले लोग मौसम के मुकाबला करने के लिए तैयार होते हैं, यानी कि एक महीना पहले लोग मौसम का मुकाबला करने के लिए तैयार होते हैं, यानी कि कब बर्फ़ पड़ेगी वो पहले से उसकी तैयारी करके रखेंगे। उसके बाद यहाँ पे नीचे के जो तीन क्वेश्चन हैं इनका यहाँ पे आपको ऊपर ही आंसर मिल जाएगा। तो इस तरह से आप ये जो पैसेज वाले पंद्रह मार्क्स हैं, आप इस तरह से आप इनको ईजिली यहाँ पे कर सकते हैं। पंद्रह मार्क्स बिल्कुल, ये बिल्कुल अगर आपने कुछ भी नहीं पढ़ के गए आप ये पंद्रह मार्क्स आप तो ईजिली करके आ जाओगे, इनके आंसर आपको ऊपर ही मिल जाएंगे। तो नेक्स्ट यहाँ पे हम नीचे चलते हैं। नीचे यहाँ पे आपका जो फिर से एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पे आए हैं, इसमें यहाँ पे देख लीजिए क्वेश्चन आपका आया है, दर्ज अल्फाज को हिदायत के मुताबिक जुमलों में इस्तेमाल करें। यहाँ पे आपको चार क्वेश्चंस दिए हुए हैं, उस्ताद, किताब, चांद और गाड़ी। इनको अपने जुमलों में इस्तेमाल करना है, लेकिन यहाँ पे आपको आगे क्या लिखा होगा कि इस तरह से जुमलों में इस्तेमाल करना है कि मुज़क्कर या मोनस, ये वाज़ेह होना चाहिए, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है, मुज़क्कर है या मोनस है। जैसे उस्ताद है, इसको अगर यहाँ पे आप जुमलों में इस्तेमाल करोगे या किताब को जुमलों में इस्तेमाल करोगे, इस तरह से कि आपको जुमले में इस्तेमाल करना है ताकि मोनस या मुज़क्कर वाज़ेह होना चाहिए, ये मोनस है या मुज़क्कर है। जैसे किताब को अगर मैं जुमलों में इस्तेमाल करूँ, ये मेरी किताब है, ये मेरी, यहाँ पे मैंने मेरी लगाया तो मेरी मतलब कि मोनस, ठीक, मेरी मतलब कि मोनस, तो ये किताब जो है ये मोनस है। इसी तरह से आपको चांद, आज चांद निकला, निकला मतलब कि मोनस, ठीक, निकला मतलब कि मुज़क्कर, ठीक, मोनस नहीं मुज़क्कर। इसी तरह से गाड़ी, ये मेरी गाड़ी है, मेरी मतलब कि मोनस, ठीक। इसी तरह से यहाँ पे आप कर सकते हैं, बाकी जो भी आपका आ जाएगा उस तरह से मेरी आ गया तो यहाँ पे आपका मोनस है, मेरा आ गया तो मुज़क्कर है। उसी तरह से निकला, निकला मतलब कि मुज़क्कर है, निकली अगर यहाँ पे आ जाता है तो मोनस होता है, तो ठीक। इस तरह से यहाँ पे आपका ये वाला पोर्शन भी इजीली आपका हो जाएगा। किताब का आप लिख लीजिए, ये मेरी किताब है, मेरी मतलब कि लड़की वाली फीलिंग आती है, लड़की वाली फीलिंग इन द सेंस कि लड़की की तरफ हम जो है इसको पॉइंट करते हैं, तो मेरी मतलब कि मोनस, ठीक। उसके बाद यहाँ पे चांद, आज चांद निकला, निकला मतलब कि मुज़क्कर, ठीक। इस तरह से आप कोई भी आ जाएगा आप उसको ईजिली कर लेना। और यहाँ पे आपको जो है वो चार मार्क्स इसके यहाँ पे, सॉरी चार नहीं पाँच मार्क्स यहाँ पे आपको इससे भी मिल जाएंगे ईजिली। पंद्रह और पाँच हो गए, यहाँ पे बीस मार्क्स आपको ईजिली। अब देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे आपका आया है, नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे आपका आया है, दर्ज ज़ैल हुरूफ की तारीफ़ कीजिए और मिसालें भी दीजिए, ठीक। यहाँ पे दो हुरूफ, हुरूफ जार और हुरूफ तहसीन आपको दिए हुए हैं, इनके यहाँ पे आपको जो है वो डेफिनेशन भी लिखनी है और इसके साथ साथ उनकी मिसालें भी यहाँ पे आपको लिख देनी है। तो इनकी मिसालें और डेफिनेशन क्या है वो यहाँ पे हम आपको बताते हैं। अब देख लीजिए हम हुरूफ़ जार को यहाँ पे थोड़ा सा एक्सप्लेन करेंगे। ये पीडीएफ आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा, इसमें यहाँ पे आपको क्लियर नहीं दिख रहा होगा डेफिनेशन, तो ये फोटो क्लियर यहाँ पे आया नहीं है, आपको नहीं दिख रहा होगा, इसलिए मैं आपको जो समझा रहा हूँ आप चाहें तो आप इसको नोट डाउन कर सकते हैं। तो हुरूफ़ जार क्या होता है? हुरूफ़ जार वो हुरूफ होता है जो इसम को फेल से या इसम को इसम से मिलाते हैं, उनको हुरूफ़ जार कहते हैं, या हुरूफ़ रबत भी उनको ही कहते हैं। हुरूफ़ जार वो हुरूफ होते हैं जो इसम को फ़ाल के साथ मिलाते हैं या इसम को इसम के साथ मिलाते हैं, उन्हीं हुरूफों को यहाँ पे हुरूफ़ जार कहते हैं। तो इतना आपको इसमें लिख लेना। अब अगर आप मैं एग्जांपल के तौर पे मैं आपको समझाऊं, जैसे यहाँ पे एग्जांपल के तौर पे मैं आपको बताऊं, रफ़ीक का बाही, रफ़ीक का बाही, रफ़ीक और बाही, यहाँ पे का जो है ये आप इसको इसमें बीच में मिलाता है, रफ़ीक और बाही को बीच में मिलाता है का, तो का जो है यहाँ पे आपका हुरूफ जार आ जाता है। ऐसे यहाँ पे आपको का है, के है, की है, को है, तक है, तलक, ऊपर, पर, ये, मैं, बीच, अंदर, दरमियान, साथ, समेत, ये सारे के सारे हरूफ जो होते हैं ये हरूफ जार होते हैं। तो एग्जाम्पल अगर आप इसमें जो आपको मिसाल लिखनी पड़ेगी, रफ़ीक का बाही, ठीक, का यहाँ पे आपका आ जाएगा वो आपका हरूफ जार आ जाएगा। ये आपका हरूफ जार और हरूफ जार की एग्जाम्पल रहनी है। हरूफ जार वो हरूफ होता है जो दो इसमों को मिलाता है या इसम को इसम के साथ मिलाता है या इसम को फ़ाल के साथ मिलाता है। अब यहाँ पे कुछ और हरूफ भी हम देख लेंगे, जैसे हरूफ इतफ़ है। हरूफ इतफ़ वो है जो दो कलमों या दो जुमलों को मिलाते हैं, ठीक, उनको हरूफ इतफ़ कहते हैं। ये भी आपका क्वेश्चन इसमें आ सकता है। अब यहाँ पे जो गेस पेपर में हरूफ जार और हरूफ लिखा है, तो इसमें मैं कुछ और भी आपको बता, जैसे हरूफ इतफ़ है। हरूफ इतफ़ वो इतफ़ हरूफ होता है जो दो दो कलमों या दो जुमलों को आपस में मिलाता है, उसको हरूफ इतफ़ कहते हैं। जैसे आसिफ और अली दोनों स्कूल गए हैं, आसिफ और अली दोनों स्कूल गए हैं। आसिफ और जो यहाँ पे बीच में है वो हरूफ इतफ़ है, ये दोनों जुमलों को मिलाता है। आसिफ और अली दोनों स्कूल यहाँ पे गए हैं। तो इसके इस तरह से यहाँ पे आपको हरूफ इतफ़ की भी अगर आ जाए तो इसका भी यहाँ पे आप इजीली लिख सकते हैं। उसके बाद हरूफ तखसीस का भी यहाँ पे हम देख लेंगे। हरूफ तखसीस ऐसे हरूफ को कहते हैं जो किसी इसम या फ़ेल या ज़मीर के साथ आते हैं तो माने में एक किस्म की खूबसूरती वो पैदा करते हैं, उन हरूफों के कहते हैं हरूफ तखसीस। एग्जाम्पल के तौर पर अगर हम समझेंगे कौन कौन हरूफ हरूफ तखसीस होता है, जैसे सी, तो, बी, सही, हर एक या अकेला, तन्हा, ऐसा कुछ, ऐसे जो जो वर्ड्स होते हैं उन हरूफों को कहते हैं हरूफ तखसीस। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे अगर हम समझेंगे, एग्जाम्पल मैं आपको एक बता रहा हूँ इसकी हरूफ तखसीस की। आप तो शुरू करेंगे, अगर कोई ना आया तो क्या हुआ, आप तो शुरू करेंगे, तो जो यहाँ पे आपका है वो हरूफ तखसीस का काम यहाँ पे करता है। उसके बाद आप भी आएँ और लोग तो आएंगे ही, आप भी आएँ लोग तो आएंगे ही, यहाँ पे जो तो यूज़ हो जाएगा ये आपका हरूफ तखसीस के काम में आ जाता है, यानी कि इस हरूफ को हरूफ तखसीस के। हरूफ तहसीन की यहाँ पे अगर हम बात करें, हरूफ तहसीन वो हरूफ के उन हरूफों को कहते हैं जो तारीफ़ के मौके पे मुंह से निकलते हैं, जैसे माशाअल्लाह, वाह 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 क्या बात है, चश्मे बद्दू, सुबहान अल्लाह, माशाअल्लाह, ऐसे जो जो हरूफ होते हैं उन हरूफों को हरूफ तहसीन कहते हैं। इनकी एग्जाम्पल अगर आप देख लोगे, माशाअल्लाह वो कितना खूबसूरत है, तो इसमें जो माशाअल्लाह यूज़ किया वो हरूफ तहसीन है। या वाह वाह ये चीज़ कितनी मिठाई कितनी मीठी है, वाह वाह मिठाई कितनी मीठी है, जो वाह वाह वहाँ पर हमने यूज़ किया वो हरूफ तहसीन होता है। हरूफ तहसीन अगर आपको आ गया तो उसमें आप एग्जाम्पल के तौर पर या हरूफ तहसीन को समझने के लिए आप फयाज स्कॉर्पियो को वो डायलॉग याद रख लेना, वाह वाह योड़ गए सुन, वाह वाह जो उसने वहाँ पे लगाया वो वाह वाह जो हरूफ है उसको हरूफ तहसीन कहते हैं। तो ठीक है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये पेपर में आता रहता। उसके बाद हरूफ ताज्जुब की यहाँ पे अगर हम बात करें, हरूफ ताज्जुब वो हरूफ होते हैं जो किसी अजीब चीज़ या अजीब वाक़े को देखकर खुशी की हालत में मुंह से निकलते हैं, उन हरूफों को कहते हैं हरूफ ताज्जुब। जैसे अल्लाह अकबर, आहा, सुबहान अल्लाह, इन सारे हरूफों को कहते हैं हरूफ ताज्जुब। उसके बाद यहाँ पे इसे आपको पाँच मार्क्स आ जाएंगे। उसके बाद फिर से आप ये आपका यहाँ पे पाँच मार्क्स का एक क्वेश्चन आता है, जैसे हिदायत के मुताबिक जवाब लिखिए, ये मस्जिद काफ़ी शानदार है, इस जुमले में लफ्ज़ शानदार क्या क्या है। तो यहाँ पे आपको चार ऑप्शंस दिए गए हैं, फ़ाल, फ़ाइल, इसमें सिफत, इसमें मफूल। इन चारों को यहाँ पे आपको देख लेना। तो चारों को मैं यहाँ पे आपको समझा देता हूँ चारों के चारों का क्या मतलब होता है। तो देखिए पहले यहाँ पे जो आप इसमें इसमें फ़ाल होता है, इसमें फ़ाल, पहले आप इसमें फ़ाइल को समझ लीजिए। इसमें फ़ाइल वो इसम होता है जो किसी काम को करने को ज़ाहिर करता है। जैसे अहमद नाच रहा है, जो नाचना होता है वो इसमें फ़ाल होता है, वो फ़ाइल होता है, मतलब किसी काम को जिसको वर्ब कहते हैं तो उसी को फ़ाइल यहाँ पर कहते हैं, जिसमें किसी काम को करने का ज़ाहिर होता है। और ये फ़ाल जो होता है, फे आइन लाम जो फ़ाल होता है, ये वो शख्स होता है जो काम कर रहा है, ठीक, काम करने को एक्शन जो हो रहा है उसको यहाँ पे फ़ाइल कहते हैं, और जो कर रहा है उसको यहाँ पे फ़ाल कहते हैं। और उसके साथ साथ इसमें सिफत आपका जो होता है वो इसम होता है जो किसी की सिफत को ज़ाहिर करेगा, जैसे अच्छाई, बुराई, गोरा, काला, इस तरीके का जो कुछ भी होता है वो इसमें सिफत होता है। मैं एग्जाम्पल के तौर पर भी आपको समझाऊंगा। और उसके साथ साथ लास्ट नंबर पर यहाँ पे आपका है इसमें मफूल। इसमें मफूल वो इसम होता है जिसमें किसी ऐसी चीज़ को हम बताते हैं जिस पे कोई काम किया गया हो, जैसे कातिल, मकतूल। मकतूल जो होता है उसमें उसी को आप समझ लीजिए, वो आपको मफूल इसमें आपको समझ आ जाएगा। इसमें मफूल वो इसम होता है जिस पे फॉर एग्जाम्पल कोई काम किया गया हो, उसको अगर हम ज़ाहिर कर रहे हैं तो उसको यहाँ पे इसमें मफूल यहाँ पे कहते हैं। एग्जाम्पल के तौर पर भी हम यहाँ पे इसमें समझेंगे। अब देख लीजिए आप एग्जाम्पल, तो एग्जाम्पल के साथ साथ हम हर एक को डिस्कस करेंगे। इसमें सिफत पहले हम देख देख लेंगे। इसमें सिफत वो इसम होता है जो किसी दूसरे इसम की तारीफ़, अच्छाई, बुराई को ज़ाहिर करेगा, उसको इसमें सिफत कहते हैं। जैसे मसलन नेक लड़का, झूठा आदमी, बड़ा मकान, पांच उंगलियां वगैरह, ये सारी के सारी जो होती है ये सिफतें जिसमें हम ज़ाहिर करते हैं उसको इसमें सिफत यहाँ पे हम कहते हैं। इसमें मफूल यहाँ पे हम देख लेंगे। इसमें मफूल वो इसम होता है जो किसी शख्स, जगह या चीज़ को ज़ाहिर करे जिस पर कोई फ़ाल यानी कि काम वाक़या ऑलरेडी हो चुका है, पहले से ही हो चुका है, उस इसम को यहाँ पे इसमें मफ़ऊल हम यहाँ पे कहते हैं। इसकी अगर आप लिखना चाहो तो इसमें मफ़ऊल वो इसम होता है जो किसी ऐसे शख्स, जगह या चीज़ को ज़ाहिर करे जिस पर कोई फ़ाल यानी कि काम या वाक़या पहले से ही हो चुका हो। मसलन पढ़ा हुआ सबक याद करो, पढ़ा हुआ जो है वो मतलब पढ़ा है आप आपने ऑलरेडी ख़त्म कर दिया है तो पढ़ा हुआ जो है वो आपका इसमें इसमें मफ़ऊल आता है। या ये घर तुम्हारा देखा हुआ है, ठीक, तुम्हारा देखा हुआ, देखा हुआ मतलब कि तुमने पहले से ही इसको देखा, यानी इस पे आपका काम हो चुका है, ऑलरेडी आपने देख लिया है, ये इसमें मफूल आता है। या ये कहानी मेरी सुनी हुई है, तो सुनी हुई जो है ये आपका मतलब पहले से आपने कर दिया है तो ये आपका इसमें मफूल आपका आ जाएगा। इन जुमलों में जो पढ़ा हुआ, देखा हुआ, सुनी हुई, ये सारे के सारे जो है ये आपके इसमें मफूल में आते हैं। अब देख लीजिए, अब हम यहाँ पे पेपर को पेपर को थोड़ी सी नज़र डालेंगे तो इसम वगैरह मैंने आपको समझा दिया। अब यहाँ पे पहला इसमें क्वेश्चन आया है, ये मस्जिद काफ़ी शानदार है, इस तरीके का आपका क्वेश्चन आ जाएगा वहाँ पे। इस जुमले में शानदार क्या है, शानदार, शानदार मतलब कि सिफत को ज़ाहिर कर रहा है, तो यहाँ पे शानदार क्या आ जाएगा इसमें सिफत। जैसे दौड़ने वाला गिर गया, दौड़ने वाला यहाँ पे क्या है, यहाँ पे अगर इसमें नीचे आ जाएगा, इस जुमले में लफ्ज़ दौड़ने वाला क्या है, फ़ाइल, मफूल, सिफत या फ़ाल। दौड़ने वाला जो इसमें वो है फ़ाल, यानी कि जिस, जिसने काम किया है, ठीक। अगर दौड़ दौड़ दौड़ा मतलब जो दौड़ना है वो फ़ाइल है, जो दौड़ मतलब दौड़ने वाला है वो फ़ाल है। तो यहाँ पे आपका इसका जो राइट आंसर आ जाएगा वो आपका फ़ाल आ जाएगा। आमिर ने सेब खाया, सेब उसने खाया, इस जुमले में सेब क्या है, मतलब सेब पे कोई काम हुआ है, सेब जिस पे काम हुआ होगा उसका यहाँ पे मफूल कहते हैं। तो इस तरह से नीचे यहाँ पे बिल्ली ने चूहे को पकड़ा, इस जुमले में चूहा क्या है, चूहे सिफत है, फ़ाल है, मफूल है या फ़ाल है। इसमें यहाँ पे जो चूहा, इसमें जो चूहा है वो है मफूल, क्योंकि चूहे पे कोई काम हुआ है, उसको पकड़ा है बिल्ली ने। उसके बाद ये खूबसूरत मंजर है, इसमें खूबसूरत क्या है वो आपका इसमें सिफत ही आपका आ जाएगा। तो इस वाले सेक्शन से भी आपके पाँच मार्क्स यहाँ पे बनेंगे, लगभग आपको लगभग पैंतीस मार्क्स तक तो यहाँ पे हम पहुँच गए। उसके बाद यहाँ पे नीचे आपका एक और क्वेश्चन आ जाएगा, दर्ज ज़ैल मुहावरात में से दो के जुमले बनाइए। यहाँ पे चार ऑप्शन, चार आपके जो वो लफ्ज़ दिए गए होंगे, नज़र करना, एक न सुनना, छाती पीटना, बाग बाग होना। चार में से आपको कहा जाएगा कि आप किसी एक पर जो है वो जुमला बना दीजिए, किसी एक पे जुमला बना दीजिए। जैसे नज़र करना या एक न सुनना मतलब कुछ भी नहीं सुनना, ठीक। छाती पीटना मतलब मातम करना, ठीक। उसके बाद बाग बाग होना मतलब बहुत खुश होना, गार्डन गार्डन जिसको कहते हैं, दिल गार्डन गार्डन हो गया। तो बाग बाग होने को अगर यहाँ पे आप लिख लोगे, बाग बाग होना काफ़ी पेपर्स में आता है, आ, मतलब कि मैं अपनी महबूबा को देख के बाग बाग हो गया, मतलब मैंने अपनी महबूबा को देखा मैं बहुत खुश हो गया, या मैंने अपने वालिदैन को देखा मैं मेरा दिल बाग बाग हो गया। तो ये आ, मतलब इस तरीके का आप इनमें जुमला बता बना सकते हैं। छाती पीटना हो गया कि बहुत ज़्यादा मातम करना। तो अगर इसमें अगर आप जुमला बनाओगे, अशोक के अशोक की मौत की खबर सुन के उसकी माँ ने छाती पीटा, ठीक, या इस तरह से कुछ लिख सकते हैं आप। तो इसमें आपके यहाँ पे दो मार्क्स आ जाएंगे। तो थोड़ा सा जुमला आपको बनाने देना है दो का, तो इसमें यहाँ पे आपके दो मार्क्स इसमें बन जाएंगे। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे आपका आ जाएगा चार मार्क्स वाला, दर्ज ज़ैल में से किसी एक जुमले की तरकीब नहवी कीजिए और जुमले का नाम भी लिखिए। तरकीब नहवी करनी है और जुमले का नाम भी यहाँ पे लिख लेना है। ये मैं समझा देता हूँ। जैसे पहला यहाँ पे आपका रशीद ज़हीन है, उस्ताद बच्चों को पढ़ाता है। तो अब इसमें तरकीब नहवी हम समझ, अब देख लीजिए तरकीब नहवी क्या होती है। देखिए तरकीब नहवी किसी जुमले को किसी किसी जुमले के अज्जा को अलग अलग करने का बयान तरकीब नहवी कहते हैं। यानी कि जो जुमला होगा उसके जो भी अज्जा होते हैं उनको अलग अलग करके हम लिखते हैं, उसी को तरकीब नहवी कहते हैं। तो दो दो तरीके के जुमले यहाँ पे होते हैं, एक जुमला इस, इसमिया खबरिया और जुम, जुमला इसमिया फेलिया, ठीक। इसमिया खबरिया वो जुमला होता है जिसमें आपको कोई खबर मिलती है, जैसे राम चालाक है, चालाक मतलब कि उसके बारे में कुछ खबर हमें मिल रही है कि वो चालाक है। उसके बाद जुमला फेल या खबरिया, फेल मतलब कि कि वो कोई एक्शन कर रहा है, ठीक, जैसे राम किताब पढ़ रहा है, पढ़ रहा है तो that means कि कोई वो एक्शन कोई ना कोई कर रहा है, तो उस जुमले को यहाँ पे कहते हैं जुमला फेल या खबरिया। अब आपको उसको किस तरह से करने, तो देखिए यहाँ पे आपको याद रख लेना, इसमें जो जुमला इसमिया खबरिया होता है इसके यहाँ पे चार पार्ट्स होते हैं। एक होता है फेल नाकस, मुब्तदा, खबर, मुतल्लिक खबर, ठीक। उसके बाद अगर आप जुमला फेल या खबरिया देख लोगे, इसका आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। इसमें यहाँ पे आपका फेल ताम होता है, फाइल होता है, अलामत फ़ाइल होता है, मफूल होता है, अलामत मफूल होता है और अकराम ये आपका यहाँ पे होता है। तो इस तरह से अब यहाँ पे हम एग्जाम्पल के तौर पर हम समझेंगे।
जैसे अकरम नादान है, ठीक, अकरम नादान है, नादान तो कोई एक्शन है नहीं, नादान मतलब कि उसके बारे में कुछ हमें पता लग जाता है, यानी कि जुमला कौन सा है, जुमला इसमिया खबरिया है। अब अगर इसको हम तरकीब नहीं भी करेंगे, है अकरम नादान, इसको कैसे आपको लिखना पड़ेगा, अकरम नादान है, आपको लिखना पड़ेगा है अकरम, उसके बाद नादान लिखना पड़ेगा पड़ेगा। जैसे मैंने ऊपर आपको समझा दिया है, जो आपका होगा वो फ़ैल नाकस होगा, उसके बाद अकरम जो होगा वो मुब्तदा होगा, और नादान जो होगा वो खबर होगी, ठीक, क्योंकि खबर हमें उसके बारे में मिल रही है तो वो यहाँ पर आपको खबर होगी इसके बारे में। उसके बाद नेक्स्ट हम देख लेंगे, नदीम बहुत बीमार है, नदीम बहुत बीमार है मतलब कि बीमार है, कोई एक्शन तो है नहीं है, बीमार है that means कि उसके बारे में हमें कोई ना कोई खबर मिल रही है, तो जुमला आ जाएगा ये जुमला इसमिया खबरिया। इसको अगर हम तरकीब नहीं करेंगे, है नदीम बीमार बहुत, ठीक, इसको इस तरह से आपको अलग अलग करके लिख लेना है। पहले आपको है लिखेंगे, फिर उसके बाद नदीम लिखेंगे, फिर उसके बाद बीमार लिखेंगे, फिर आप उसके बाद बहुत लिखेंगे। उसके बाद है जो है वो फ़ैल नाकस है, नदीम जो है वो मुब्तदा है, बीमार जो है वो खबर है, बहुत मुतल्लिक खबर यानी कि खबर के बारे में हमें पता चलता है बहुत है या कम है, तो वो मुतल्लिक खबर यहाँ पे आपका हो जाता है। उसके बाद फूल मुरझा गया, इसका गया फूल मुरझा, इसको फ़ैल नाकस मुब्तदा खबर है। उसके बाद राजू डॉक्टर है, ये भी खबर हमें मिल रही है, जुमला इसमिया खबरिया है। उसके बाद आसमान नीला है, ये भी हमें खबर मिल रही है। अकरम आया, ये भी खबर मिल रही है। उसके बाद रशीद खेलता है, ठीक, अब देखिए रशीद खेलता है, इसमें यहाँ पे आपको क्या मतलब खेलना, खेलना मतलब कि कोई एक्शन कर रहा है, तो जुमला इसमिया खबरिया, ठीक, नहीं, नहीं जुमला इसमिया खबरिया तो यहाँ पे नहीं आ जाएगा, इसमें जुमला फेलिया खबरिया, ठीक, जुमला फेलिया खबरिया यानी कि कोई एक्शन यहाँ पे हमारा हो रहा है, वही हमें उसके बारे में यहाँ पे आपको पता चलता है। इसमें यहाँ पे आपका खेलता है रशीद, खेलता है रशीद, फिर यहाँ पे खेलता है आ जाएगा फेलता, रशीद आ जाएगा फाइल, यानी कि जो कुछ कर रहा है। उसके बाद सलीम ने रोटी खाई, जुमला फेलिया खबरिया, खाई सलीम ने रोटी, ठीक, इसमें यहाँ पे आप अलग अलग करके लिख सकते हैं, तो इसका भी यहाँ पे आप स्क्रीनशॉट लेके अपने पास रख सकते हैं। बस आपको इसमें ये वाला रख याद रख लेना है कि जुमला अगर इसमिया खबरिया है तो इसमें यहाँ पे आपका फेल नाकस होता है, मुब्तदा होता है, खबर होती है, मुतल्लिक खबर होती है। और जुमला अगर फेलिया खबरिया है तो इसमें यहाँ पे फेल ताम होता है, फ़ाइल होता है, अलामत फ़ाल होता है, मफूल होता है, अलामत मफूल होता है, और यहाँ पे आपका इतने सारे इसमें यहाँ पे आपके ऑप्शंस होते हैं। तो इनको आपको एज it is याद करके जाना है, बाकी आपको जुमले में ही पता चलेगा कि जुमला हमें खबर दे रहा है या एक्शन दे रहा है। पढ़ना, लिखना, दौड़ना, चलना, खाना पीना, ये ये इसमें किसी भी जुमले में अगर ऐसा वर्ड होगा तो समझ लेना कि वो जुमला जो है वो जुमला फेल या खबरिया है। अगर मतलब वो बीमार है, ठीक है या कुछ और उसके बारे में, तो वो जुमला इसमिया खबरिया यहाँ पे आपका होता है। अब देख लीजिए जो क्वेश्चन यहाँ पे आपको आए हैं, रशीद ज़हीन है, उस्ताद बच्चों को पढ़ाता है, रशीद ज़हीन है, that means कि ज़हीन, उसके बारे में कोई खबर मिल रही है, तो जुमला इसमिया खबरिया यहाँ पे है। उसके बाद बच उस्ताद बच्चों को पढ़ाता है, पढ़ाता है मतलब कोई एक्शन कर रहा है, तो जुमला फेलिया खबरिया। फिर उसके बाद यहाँ पे आपको है ज़हीन नदीम या है ज़हीन रशीद, या उसके बाद पढ़ाते हैं बच्चों को उस्ताद, इसको फिर अलग अलग करके आप वहाँ पे लिख सकते हैं किसका क्या आ जाएगा, जो मैंने आपको पहले समझा दिया। तो इस तरह से यहाँ पे आपको इसमें भी चार मार्क्स हो जाएंगे, तो लगभग हम पचास मार्क्स तक यहाँ पे पहुँचेंगे। उसके बाद नेक्स्ट सेक्शन जो आपका आ जाएगा वो आपको आ जाएगा किसी एक सिफत, किसी एक पे यहाँ पे आपको जो है रोशनी डालनी पड़ेगी, यानी कि किसी एक पे आपको नोट लिखना पड़ेगा, जैसे दास्तान है, ड्रामा है, गज़ल है, मरसिया है, चार चारों आप पढ़ के जाना, चार में से कोई एक आ जाएगा। तो इसके भी यहाँ पे आपको पाँच मार्क्स मिलेंगे। इसमें नोट लिखने का कोई ऐसा फार्मूला होता नहीं है, जस्ट एज it is आपको दस आठ दस लाइन का यहाँ पे आपको इसमें नोट लिख लेना है, आठ दस लाइन का आपको याद हो जाएगा, तो आठ दस लाइनें वहाँ पे आपको चिपका के आ जानी है। तो ये पाँच मार्क्स आपको डन इसमें बन जाएंगे। आप चार पढ़ के जाना, चार में से कोई एक तो आ ही जाएगा आपको, चार ऑप्शन आपको दिए गए होंगे, चार में से कोई ना कोई एक आपको फंस जाएगा, दो तीन आप पढ़ के जाना, दो तीन में से कोई ना कोई आपका एक यहाँ पे फंस ही। उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पे आपका आ जाएगा फिर से एक पाँच मार्क्स वाला क्वेश्चन, जिसमें यहाँ पे आपको खुलासा करना होगा, जिसमें आपको इबरत आ जाएगी, खुशामद, आसमान फूल और लहू, चार में से किसी तीन में से किसी एक पे आपको जो है वो खुलासा लिखना होगा। तो वो आप दो तीन पढ़ के जाना, एक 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 ना कोई एक आपको फंस ही जाएगा। जैसे यहाँ पे ये दस मार्क्स आपके हैं, तो इनमें आप परेशान हो जाओगे कि कौन सा आ जाएगा। देखिए आप तीन चार इसमें पढ़ के जाइए, तीन आप इसमें पढ़ के जाइए, तीन में से कोई एक तो फंस ही जाएगा, क्योंकि यहाँ पे अगर आप देख लोगे इसमें यहाँ पे आपको तीन चॉइसेस मिलेंगे, तीन में से कोई एक करना है, और यहाँ पे आपको जो वो चार चॉइसेस मिलेंगे, चार में से कोई एक करना होगा, जो आपकी मर्जी है वो यहाँ पे आप कर सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे अगर हम बात करें, नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे आपको जो वो शारों की तशरीह करनी होगी। शारों की तशरीह आपने पढ़ी होगी, वो अगर मैं आपको इस वीडियो में समझाऊंगा तो वो लंबी हो जाएगी। शारों की तशरीह के लिए तो कोई फॉर्मूला होता नहीं है, इसमें जस्ट एट is आपको लिख लेना है कि जो शार यहाँ पे दिया गया है ये किस गज़ल से लिखा ले, लिया गया है और लिखी किसने है, बस ये आपको पॉइंट इसमें पता होना चाहिए कि लिखी किसने है ये, ठीक, ये आपको पता है तो आपको जो है वो फिर इसमें थोड़ा सा इधर उधर का भी लिख दोगे तो आपको दो मार्क्स यहाँ पे पर आ जाएंगे हर शार के, ते, ते, मतलब तीन मार्क्स आ जाएंगे, दो शार आ जाएंगे आपको, तो यहाँ पे आपको छः मार्क्स इजीली इनके यहाँ पे आपको मिल जाएंगे। बस शायर का नाम आपको लिख लेना होगा, याद होना चाहिए शायर का नाम किसने लिखी है, तो बाकी यहाँ पे आप में इसमें हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पे आपको आ जाएगा मुख्तसर जवाब आपको लिखने पड़ेंगे, उसको भी छोड़ देंगे हम यहाँ पे। उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पे आपको हो जाएगा किसी की एक की हालात ज़िंदगी पे आपको नोट लिखना पड़ेगा, इसमें आपको पाँच मार्क्स आ जाएंगे, जैसे मीर अमन है, नूर शाह है, मिर्ज़ा गालिब है, अल्लामा इकबाल है, तो चार में से कोई एक आप, आपको जो वो वहाँ पे करना पड़ेगा। आठ दस लाइन का नोट आप लिख लोगे, पाँच मार्क्स आपको ईजिली इसमें बन जाएंगे। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है, आप चार पाँच पढ़ के जाना, चार पाँच में से कोई एक वहाँ पे आपको ईजिली फंस ही जाएगा, तो आपके यहाँ पे इसमें पाँच मार्क्स जो वो डन हो जाए। अब देख लीजिए फिर से यहाँ पे आपका एक क्वेश्चन इसमें बनता है छः मार्क्स वाला, जिसमें आपको खत लिखनी होती है। एक यहाँ पे आपको दोस्त वगैरह को खत लिखनी होती है, उसका तरीका अलग होता है। एक यहाँ पे अपने स्कूल के हेडमास्टर या किसी भी सरबरा को खत लिखनी होती है, इसका फॉर्मेट अलग होता है। तो दोनों का फॉर्मेट मैं यहाँ पे आपको समझाऊंगा। अगर आपको पेपर में फिर कोई और भी आ जाएगा तो फॉर्मेट आपको एज it is पता होगा, तो आप वो चिपका के उसमें यहाँ पे आपको मार्क्स जो है वो थोड़े से मिले। देख लीजिए जो दोस्तों को आप खत लिखोगे उसका फॉर्मेट यहाँ पे कैसे आपको लिखना होता है। देखिए यहाँ पे आप ऊपर आपको पता लिखना होता है कहाँ से आप खत लिख रहे हैं। उसके बाद नीचे यहाँ पे आपको तारीख अपनी लिखनी होती है, आ, मतलब डेट क्या है वो यहाँ पे आपको लिखनी है। फिर यहाँ पे आपको सेंटर में लिखना प्यारे दोस्त, या अगर आपको बाप को लिखनी होगी तो प्यारे अब्बा जान, या माँ को लिखनी है प्यारी अम्मी जान, या भाई को लिखना हो, जो भी होगा वो यहाँ पे आप लिख सकते हैं। उसके बाद नीचे यहाँ पे आप अस्सलाम वालेकुम, उसके बाद यहाँ पे आप नीचे लिख लीजिए किसके बारे में आप जो वो ख़त लिख रहे हैं। उसके बाद यहाँ पे आपको फिर उसके बारे में बॉडी लिखनी है कि क्या ख़त में आपको लिखना है, उसको शिरकत करवानी है कि आप बाहर का आपका कोई दोस्त है जम्मू वगैरह का, तो गर्मी वहाँ पे पड़ रही है तो आपको पता है जम्मू में गर्मी होती है तो कश्मीर में ठंड होती है, तो आप उसको बोलोगे कि भाई आप आ जाओ इधर, इधर ठंडी है तो छुट्टियाँ पड़ रही हैं, हम इधर जाएंगे घूमने, पहलगाम गुलमर्ग यहाँ वहाँ चलेंगे घूमने, ऐसा कुछ जो भी आपको लिखना होगा वो आपको इधर लिख लेना होगा। लेकिन ऊपर का जो फॉर्मेट होगा वो आपको एज it is लिख लेना। उसके बाद नीचे पे आपको एक लाइन लिखनी है, उम्मीद है कि आप मेरी जो है आपको मेरी ख़त कबूल करेंगे या मेरी जो दरख्वास्त होगी उसको कबूल करेंगे, आप यहाँ आ जाएंगे, ऐसा कुछ करके आपको लिखना होगा। उसके बाद वसलाम आपका प्यारा दोस्त, यहाँ पे बेटा नहीं लिखना, आप दोस्त को लिखोगे नीचे बेटा लिखोगे, ऐसा नहीं लिखना आप, तो मेरा आपका प्यारा दोस्त, उसके बाद यहाँ पे अपना नाम लिख लेना है। तो इस तरह से आप अपने दोस्त को ख़त लिख सकते हैं। अब अगर आपको स्कूल के सरबराह को ख़त लिखनी होगी, उसका फॉर्मेट यहाँ पे आपको देखना को देखने को मिलेगा, उसका फॉर्मेट कैसा रहने वाला है। बखिदमत जनाब प्रिंसिपल साहब, यहाँ पे आपको अपने स्कूल का नाम लिखना होगा, जो भी स्कूल का नाम होगा। उसके बाद अनवान आपको किस किस तरीके किसके लिए दरख्वास्त आपको लिखनी है वो यहाँ पे लिखनी है। जनाब आली या जनाब आलिया जो भी होगी, आ, आली होगा तो मास्टर होगा, आलिया मतलब कि आलिया भट्ट नहीं होगी, फिर मैडम होगी वहाँ पे। उसके बाद नीचे आपको यहाँ पे लिख लेना क्या किसके बारे में आप उसको दरख्वास्त लिखना चाहते हो। Then इसके बाद आपकी ए नवाजिश होगी, अर्जी न्याजमंद, नीचे आपका नाम वगैरह आ जाएगा। तो इस तरीके के फॉर्मेट से आप यहाँ पे अपनी दरख्वास्त लिख सकते हैं। तो दरखास्त लिखने के बाद आपको छः मार्क्स तो यहाँ से इजीली बन ही जाएंगे। उसके बाद लास्ट पोर्शन आपका यहाँ पे आ जाएगा मजमून का। मजमून आपके लिए आपको चार पांच ऑप्शंस वहाँ पे दिए गए होंगे, पांच तो नहीं दिए गए होंगे, चार ऑप्शंस आपको दिए गए होंगे। चार में से किसी एक पे आपको मजमून लिखना लिखना पड़ेगा। जैसे यहाँ पे आपको इल्म बड़ी दौलत है, तंदुरुस्ती हज़ार नियामत है, उसके बाद साइंस और साइंस एक रहमत है, या जंगलात के फ़ायदे, ऐसे चार चार आपको वहाँ पे ऑप्शन दिए गए होंगे। चार में से आपको किसी एक पे मजमून लिखना होगा, आपको यहाँ पे उसके आठ मार्क्स मिलने वाले, सबसे ज़्यादा मार्क्स आपको यहाँ से आ जाएंगे। तो मजमून आपको जब वो इसके बारे में कोई फॉर्मेट होता नहीं है, जस्ट जिसके बारे में आपको मजमून लिखना है उसके बारे में पहले थोड़ी सी डेफिनेशन आपको लिखनी है। इल्म बड़ी दौलत है, पहले आपको इल्म के बारे में डेफिनेशन लिखनी है, फिर उसके बाद फ़ायदे वगैरह क्या कुछ होगा वो करके आपको एक दो पेजेस का यहाँ पे आपको मजमून चिपका देना है। तो आपके इसमें आठ मार्क्स यहाँ पे डन बन जाएंगे। इसमें आपको ये भी इंपॉर्टेंट है कि इसमें आपको चार ऑप्शन मिलेंगे, चार में से कोई एक आपको करना पड़ेगा। तो ये सारे क्वेश्चंस करके मेरे ख्याल से आपका मैक्सिमम पेपर के नाइन्टी परसेंट पेपर आपका यही सारे सेक्शन से आपका हो जाएगा। अब इसके बाद यहाँ पे आपको मेरे ख्याल से यही आप छः मार्क्स वाला एक क्वेश्चन यहाँ पे आपका रहता है, जिसमें आपको जो है वो दरसी सवालात वगैरह होंगे, वो आपको पढ़े होंगे, वो यहाँ पे आप लिख सकते हैं। बाकी सबसे इंपॉर्टेंट जो ग्रामर और लेटर वगैरह थी और पैसेज वगैरह सब कुछ मैंने आपको समझा दिया, एज it is पूरा मैंने आपको समझा दिया। अगर अगर आपने कुछ भी नहीं पढ़ा है तो ये वीडियो देख के आप वहाँ पे चले जाओगे, फॉर्मेट वगैरह सब कुछ मैंने समझा दिया, आप ईजिली अपना पेपर पास हो जाओगे। बाकी टेंशन बिल्कुल भी मत मत लेना, सब कुछ मैंने समझा दिया। कोई कंफ्यूजन डाउट होगा कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं।